नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हमने पिछली क्लास में ये पढ़ा था कि दलित शब्द का अर्थ क्या होता है, किस प्रकार से महाराष्ट्र में दलित पैंथर्स ने एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करी थी। इसके साथ ही साथ हमने ये भी जाना था कि किस प्रकार से उत्तर प्रदेश में पहले बामसेफ, फिर डी एस फोर, फिर आगे चलकर बहुजन समाजवादी पार्टी ने दलितों की लामबंदी की। आज़ादी से पहले बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, इतना ही नहीं सत्यशोधक समाज के संस्थापक ज्योतिराव फूले, इन सब के क्या योगदान थे भारत में, ये भी हम पढ़ चुके हैं। तो यदि आपने लास्ट लेक्चर इस वाली चैप्टर का नहीं लिया है तो सबसे पहले उस लेक्चर को जरूर सुन लीजिएगा ताकि चैप्टर को समझने में आपके लिए आसानी हो। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं ओबीसी की, कि ओबीसी कौन है, ओबीसी का मुद्दा भारत में कैसे उठा, और लास्ट में हम पढ़ेंगे महिलाओं के बारे में। तो देखो, जब हम ओबीसी की बात करते हैं तो हम कहते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग, अदर बैकवर्ड क्लासेस। लेकिन जब भारतीय संविधान बना तो एससी और एसटी को ही, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को ही आरक्षण का दर्जा दिया गया, आरक्षण का लाभ दिया गया, ओबीसी की बात नहीं की। अखिल भारतीय स्तर पर 1990 के बाद ओबीसी का प्रावधान किया गया, 1992 में ओबीसी का प्रावधान किया गया। लेकिन जब आप देखते हैं ओबीसी का जो प्रावधान है वो सबसे पहले साउथ इंडिया से शुरू हुआ है। तो ओबीसी का इतिहास क्या रहा है, ओबीसी में कौन सी जाति आती है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये माना गया कि जिन्होंने अछूतों जैसा व्यवहार सहा है, हमेशा वंचनाओं का शिकार रहे हैं, वो तो एससी हैं। लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सारी जातियां हैं जिनके साथ अछूतों जैसा तो व्यवहार नहीं हुआ, लेकिन इनका जीवन तो अभावों में बीता है। सामाजिक तौर पर तो वो पिछड़े हुए हैं, शिक्षा के तौर पर तो वो पिछड़े हुए हैं, संस्कृति रूप से तो वो पिछड़े हुए हैं। ऐसी जातियों को ओबीसी का दर्जा दे देना चाहिए। ऐसा भारतीय संविधान के आर्टिकल बाद में जोड़ा गया है, पंद्रह चार और सोलह चार में बात की है। इसमें यह कहा गया है कि चूंकि इन जातियों को शिक्षा का उतनी व्यवस्था नहीं मिल पाई, ये समाज की मुख्य धारा से नहीं जुड़ पाए, ये समाज में बहुत पीछे रह गए हैं। हालांकि अछूतों जैसा इनके साथ व्यवहार नहीं हुआ है, इनको कोई समस्या नहीं रही है, जातिवाद के नाम पर इनका शोषण नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी ये समाज की मुख्यधारा से पीछे हैं। तो ऐसी जातियों को क्या करना चाहिए, सरकारी जो शिक्षा संस्थान हैं उनके लिए इनकी सीटें रिजर्व करनी चाहिए ताकि इन्हें भी एडमिशन मिल सके, ये भी पढ़ लिख कर आगे बढ़ सकें, और सरकारी नौकरियों में इनको भी आरक्षण दिया जाना चाहिए। ऐसी डिमांड्स उठती हैं। तो जजमानी व्यवस्था के हिसाब से जो उच्च जातियां थीं उन्हें ऊपरी पायदान पर रखा गया था और जो नीचे जातियां थीं उनका काम था कि उच्च जातियों के लोगों की सेवा करें। ऐसे में एक मध्यवर्गीय जातियों का उदय हुआ जो कि कृषि से संबंधित थी या अन्य कार्यों से संबंधित थी। जैसे आगे चलकर ओबीसी को दो ग्रुप में बांट दिया जाएगा। आज अगर आप ओबीसी का आप सर्टिफिकेट देखेंगे तो दो टाइप का सर्टिफिकेट होता है, एक क्रीमी लेयर और एक non creamy layer. Creamy layer OBC वो हैं जिनकी आमदनी बहुत ज़्यादा है, उन्हें ओबीसी का दर्जा मिला है लेकिन ओबीसी के लाभ उन्हें नहीं मिलेंगे। जो नॉन क्रीमी है उनकी आमदनी निम्न है, यानी कि उनकी आमदनी कम है, उन्हें ओबीसी का दर्जा भी मिलेगा और ओबीसी से संबंधित लाभ भी मिलेंगे। तो ऐसे में भूस्वामी ओबीसी यानी कि अमीर ओबीसी और अति पिछड़े वर्ग वाले ओबीसी, दो टाइप से बात उठी।
तो व्यवसाय के आधार पर सामाजिक स्थिति के हिसाब से जो जातियाँ ओबीसी में शामिल थी वो थी कृषक जातियाँ, मध्यवर्गीय जातियाँ या अन्य जातियाँ जो निम्न श्रेणियों में आती थीं। कंपैरिजन किया जाए तो एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल नाई, बढ़ई, कुमार, पानी खींचने वाले, इस टाइप की जो जातियाँ थी उन्हें ओबीसी में रखा गया। हालाँकि समय समय पर बहुत सारी अन्य जातियों ने आंदोलन किए, धरने प्रदर्शन किए, अपनी डिमांड्स रखी और इन्हें भी ओबीसी का दर्जा फिर आगे चलकर दिया गया। मध्यवर्ग की जातियों की बात की जाए तो जिनके पास पर्याप्त जमीन है, कृषक जातियाँ हैं, यादवों की बात की जाए, गुज्जर की बात की जाए, कोरी की बात की जाए, कुर्मी की बात की जाए, जाटों की बात की जाए, दिल्ली, यूपी, बिहार और राजस्थान में वोक्का लिंगा और लिंगाया, कर्नाटक कर्नाटक में लिंगायतों की बात की जाए तो इन सबको ओबीसी का दर्जा दिया गया है। इसके अलावा कुछ ऐसे जाति समूह हैं जैसे आंध्रा में कापू, गुजरात में पटेल, महाराष्ट्र में मराठा भी ये डिमांड कर रहे हैं कि उन्हें ओबीसी का दर्जा दिया जाना चाहिए। तो ऐसे में वो विभिन्न जातियाँ जो ओबीसी में आती हैं वो राज्य की नीतियाँ उनके अपने बदलाव से समय समय पर प्रभावित हुई हैं। कई बार वोट बैंक की राजनीति की वजह से भी प्रभावित हुई हैं। 1950 के में ही मध्य वर्ग की जातियों और ओबीसी की बात की गई, उन्हें भूमि सुधार का प्रॉफिट भी दिया गया जब भूमि का दोबारा से बंटवारा किया गया, क्योंकि पहले हमारे यहाँ क्या था, जमींदारी व्यवस्था थी। जमींदारी व्यवस्था में एक ही बंदे का सारी सारी जमीन पर क्या था, नियंत्रण था, कंट्रोल था। जब भूमि सुधार किया गया तो जमींदारी व्यवस्था को खत्म किया गया, चकबंदी की गई, छोटे छोटे खेतों को पुनः जोड़ा गया, सिंचाई सुविधाओं का विकास किया गया, तो कहीं ना कहीं इन लोगों को प्रॉफिट किया मिला है। 1970 तक अगर बात की जाए तो मध्यवर्गीय जो कृषक जातियाँ थी बहुत सारी मजबूत हो गई हैं। इवन राजनीतिक रूप से इनका एक क्लास उभर कर सामने आई है। शैक्षिक स्तर पर और राजनीतिक स्तर पर इन्हें कई कई नामों से आज जाना जाने लगा है। इवन मध्यम वर्ग कृषक, अमीर किसान, कुलक, बुलक, कैपिटलिस्ट अन्य नाम भारतीय राजनीति में जुड़ रहे हैं। समाजवादी जैसे राम मनोहर लोहिया जो एक बहुत बड़े समाजवादी नेता थे, ये ओबीसी वर्ग को मजबूत करना चाहते थे। तो इतना तो आपको पता चलेगा कि वो जातियाँ जिनके साथ छुआछूत जैसा दुर्व्यवहार नहीं हुआ है, जो समाज की बस मुख्य धारा से पिछड़ी थी, शैक्षिक स्तर पर पिछड़ी थी, उन जातियों को ओबीसी का दर्जा दिया जाता है। यानी कि जब आप एससी की बात करोगे तो वो जातियाँ होंगी जो छुआछूत का शिकार हुई हैं, लेकिन जब आप ओबीसी की बात करोगे तो ओबीसी की वो जातियाँ जो छुआछूत का शिकार तो नहीं है, लेकिन फिर भी वो समाज की मुख्यधारा से जुड़ी नहीं है, वो सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर, सांस्कृतिक स्तर पर कहीं ना कहीं पिछड़ी हुई हैं। ये वो जातियाँ जो अपने काम धंधे के नाम से पहचानी जाती हैं। इनमें से बहुत सारी जातियों को ओबीसी का दर्जा मिला है और बहुत सारी जातियों को अभी भी ओबीसी का दर्जा मिलना बाकी है। ओबीसी वर्ग के अगर मुद्दों की बात करोगे आप तो ओबीसी वर्ग का सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि कई बार कई कई जाति समूह अपने आप को ओबीसी में शामिल होने की डिमांड करते हैं। खासतौर पर राजस्थान में जाटों की बात की जाए, बहुत बड़ा आंदोलन इन्होंने किया, बहुत लंबे समय तक आंदोलन किया, अंततः इन्हें जाके ओबीसी का दर्जा मिला। इसके अलावा कईयों की ये डिमांड रहती है कि हम एस सी एस टी का दर्जा मिलना चाहिए। तो ओबीसी वर्ग के जो कुछ मुद्दे हैं वो ये हैं कि नए नए जाति समूह को ओबीसी में शामिल किया जाए। इसके अलावा जो अति पिछड़ा वर्ग है उसमें कोटे की डिमांड करते हैं कि कोटा इनका ज़्यादा होना चाहिए। इसके अलावा जो लोग एससी से जुड़े हुए हैं, एसटी से जुड़े हैं या फिर ओबीसी से जुड़े हुए हैं, इन लोगों को जो बड़े बड़े महापुरुष हैं भारत रत्न दिया जाए। इवन जो ओबीसी समुदाय के जो बड़े बड़े लोग हैं इनके नाम पर नेशनल हॉलीडेज हों, इस टाइप की इनकी डिमांड है। जैसे कि महाराष्ट्र में मराठा हैं, गुजरात में पटेल हैं, राजस्थान में जाट हैं, हरियाणा में जाट हैं, आंध्र प्रदेश में कापू जाति हैं। ये लोग अपने अपने लोगों को ओबीसी में सूची में डालने की मांग कर रही हैं, अपने अपने महापुरुषों को नए नए पुरस्कार देने की डिमांड कर रही हैं। राजस्थान में गुज्जर एसटी में शामिल करने की डिमांड कर रहे हैं। राजस्थान में गुज्जर कह रहे हैं कि भैया हम क्या हैं, हमें एसटी में दर्जा देना चाहिए, ओबीसी में नहीं, यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, हम अनुसूचित जनजाति हैं, हमारा ज़्यादा शोषण हुआ है। तो ऐसे में समय समय पर डिमांड उठती रहती है और यही मेन डिमांडें हैं, यही इनके मुद्दे हैं। यूपी की बात की जाए तो यूपी में कर्पूरी ठाकुर की बात की थी हमने पिछले चैप्टरों में। तो कर्पूरी ठाकुर की बात की जाए, वो यूपी के सीएम भी बने। इन्होंने एक फॉर्मूला दिया जिसमें इन्होंने ओबीसी कोटे को दो भागों में बांट दिया, एक अति पिछड़ा और एक प्रभावशाली, यानी क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी, और इसी डिमांड को लगभग माना भी गया है। सरकार इन मुद्दों पर अलग अलग रूप से प्रतिक्रियाएं देती है, जैसा कि राजस्थान में 1999 में धौलापुर और भरतपुर को छोड़ दिया जाए, दिल्ली और यूपी में भी राज्यों को ओबीसी सूची में जाटों को शामिल कर लिया गया, यानी कि जाटों को राजस्थान में ओबीसी का दर्जा दिया गया, लेकिन धौलपुर और भरतपुर में नहीं दिया गया। दिल्ली और यूपी में ओबीसी में जाटों को दर्जा दिया गया, अन्य राज्यों में नहीं दिया गया। 2014 में महाराष्ट्र में सरकार ने मराठाओं को ओबीसी का स्टेटस दे दिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी कि मराठाओं को ओबीसी का दर्जा नहीं दिया जा सकता। 1975 में इसके लिए एक कमेटी बनाई गई, छेदीलाल कमेटी। 2001 में एक और कमेटी बनाई गई, हुकुम सिंह कमेटी। इवन उत्तर प्रदेश में चाहे किसी भी सरकार हो, चाहे मायावती की सरकार हो, मुलायम सिंह यादव की सरकार हो, योगी आदित्यनाथ की सरकार हो वर्तमान में, इन सबने अनुसूचित जातियों जनजातियों की बात समय समय पर की है और आए दिन बहुत सारी जातियों का अनुसूचित जनजातियों का दर्जा दिया गया है। कई बार जो ओबीसी में थे उन्हें एसटी का दर्जा दिया गया है, कुछ लोग जो एसटी थे उन्हें ओबीसी में का दर्जा दिया गया है। तो समय समय पर वोट बैंक की राजनीति उठती रहती है और ओबीसी के ये मुद्दे उठते रहते हैं। कुल मिलाकर ओबीसी का प्रमुख मुद्दा यही है कि इनके लोगों को सम्मान दिया जाए, इनके लोगों का कोटा बढ़ाया जाए, इस टाइप की इनकी डिमांड रही है। आगे अगर बात की जाए तो ऐसे में समय समय पर जो कमेटियां बनी हैं, इन कमेटियों के माध्यम से कुछ सुझाव दिए गए हैं, बस ज़रूरत है तो उन सुझावों को लागू करना। आगे चैप्टर में मंडल आयोग के बारे में बताया गया है। तो देखिए, जब भी आप ओबीसी के बारे में पढ़ोगे तो आप मंडल आयोग के बारे में जरूर पढ़ोगे। तो जब हम देखते हैं ओबीसी के मुद्दा सबसे पहले साउथ इंडिया में शुरू हुआ। कह रहा दक्षिण भारत में सबसे पहले ओबीसी की लामबंदी शुरू हुई और उत्तर भारत से बहुत पहले दक्षिण भारत में लामबंदी शुरू हो चुकी थी। 1970 के दशक में ओबीसी का आरक्षण साउथ इंडिया में लागू कर दिया गया था, लेकिन अखिल भारतीय स्तर पर सेंट्रल लेवल पर 1990 के बाद यानी कि 1992 में ओबीसी का मुद्दा शुरू हुआ। तो ओबीसी का मुद्दा शुरू होता है जब देखिए, जब आपातकाल के बाद 1977 में, 1975 में आपातकाल लगा इंदिरा गांधी की सरकार में। आपातकाल के बाद जब चुनाव हुए तो जनता ने इंदिरा गांधी जी को नहीं चुना। अब की बार सरकार आई मोरारजी देसाई की। तो जब मोरारजी देसाई की सरकार आई 1977 में, तो मोरारजी देसाई जब देश के प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने एक ना कमेटी बनवाई।
और जो ये कमेटी थी, इस कमेटी को मंडल आयोग के नाम से जानते हैं। क्योंकि इसके जो अध्यक्ष थे इस कमेटी के, उनका नाम था वीपी मंडल, यानी कि विंध्येश्वरी प्रसाद मंडल। तो उन्हीं के नाम पर इस कमेटी का नाम रख दिया गया मंडल कमेटी। हालाँकि मंडल कमेटी इससे पहले रिपोर्ट देती, इससे पहले मोरारजी देसाई की सरकार गिर गई। 1980 में जब दोबारा कांग्रेस की सरकार आई तो उन्होंने मंडल आयोग की रिपोर्ट को मानने से मना कर दिया। 1989 में फिर से चुनाव होते हैं। 1989 के जब चुनाव होते हैं तो वीपी सिंह की सरकार आती है, यानी कि विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार आती है। और ये सरकार जब आती है तो ये ओबीसी की जो मंडल आयोग की रिपोर्ट होती है ना भाई, उस रिपोर्ट को लागू कर देती है और ये कहती है कि ओबीसी को 27 परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए। देश में ना बड़े पैमाने पर दंगे होते हैं कि नहीं, आरक्षण नहीं मिलना चाहिए, आरक्षण नहीं मिलना चाहिए। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट मामले में इंटरफेयर करता है और सुप्रीम कोर्ट ओबीसी को दर्जा दे देता है संवैधानिक कि हाँ भाई, ओबीसी की मांग बिल्कुल सही है। लेकिन ये सब चीज़ें एकदम से नहीं हो गई। 1950 में जो भारत का संविधान बना था, उसके आर्टिकल 340 में राष्ट्रपति को अधिकार दिया दिया गया कि जितने भी लोग सामाजिक रूप से पिछड़े हैं, जितने भी लोग शिक्षक रूप से पिछड़े हैं, ऐसे लोगों की पहचान के लिए एक कमेटी बनाई जाए। तो 1951 में क्या हुआ, इस बात पर निर्णय लिया गया कि हाँ भाई ऐसा कुछ किया जाना चाहिए। तो ऐसे में एक व्यक्ति को चुना गया जिनका नाम था काका कालेकर। काका कालेकर की बात की जाए तो ये गांधीवादी विचारधारा के थे और कांग्रेस पार्टी में थे। तो 1953 में इनको अध्यक्षता सौंपी गई और इन्हें एक कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया कि आपका काम यह है कि आप उन जातियों की पहचान कीजिए जो सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़ी हैं। काका कालेकर चूँकि इसके अध्यक्ष थे, इसलिए इस कमेटी का नाम काका कालेकर कमेटी बन गया। इस कमेटी ने 1955 में अपनी रिपोर्ट दी। इसने 3000 से अधिक जातियों की पहचान करी जिन्हें ओबीसी का दर्जा मिलना चाहिए था। हालाँकि इनकी सिफारिशों को मंजूर नहीं किया गया और लोगों को यह लगने लगा कि हमारे साथ अन्याय हुआ है। तो बीपी मंडल की अध्यक्षता में दूसरा पिछड़ा वर्ग आया, यानी कि पहला पिछड़ा वर्ग आयोग कौन सा था? काका कालेकर की अध्यक्षता में, जबकि दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग किसकी अध्यक्षता में था? बीपी मंडल की अध्यक्षता में। इसने 4000 से भी ज्यादा जातियों की पहचान करी कि जिन्हें ओबीसी का दर्जा मिलना चाहिए। इन्होंने कहा अखिल भारतीय स्तर पर 27% आरक्षण इन्हें देना चाहिए शिक्षा संस्थाओं में और सरकारी नौकरियों में। आगे चलकर इंदिरा साहनी बनाम सर्वोच्च न्यायालय एक विवाद हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया कि भैया ओबीसी आरक्षण में क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर के हिसाब से आप ओबीसी को दोगे। क्रीमी लेयर जिनकी आमदनी ज़्यादा होगी उन्हें ओबीसी का दर्जा मिलेगा, लेकिन ओबीसी के लाभ नहीं मिलेंगे। नॉन क्रीमी जिनकी आमदनी कम होगी उन्हें ओबीसी का दर्जा ही मिलेगा और ओबीसी के लाभ भी मिलेंगे। इसके बाद भारतीय संविधान के आर्टिकल पाँच में आर्टिकल आर्टिकल पंद्रह में पाँच भाग जोड़ा गया। आगे चलकर मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व में भी ओबीसी वर्ग के लिए उच्च शिक्षा संस्थाओं में, उच्च शिक्षा संस्थाओं में आरक्षण का प्रावधान किया गया। तो इसे मंडल टू के नाम से भी जानते हैं। तो मंडल आयोग की बात की जाए तो मंडल आयोग जो था वो दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग था, पहला वाला काका कालेकर की अध्यक्षता में। तो इस प्रकार से आज जो ओबीसी का दर्जा मिला हुआ है ओबीसी को, उसकी एक संवैधानिक इतिहास इस टाइप से रहा है। तो ओबीसी कौन है, ओबीसी के मुद्दे क्या हैं और ओबीसी को ओबीसी का आरक्षण कैसे मिला, ओबीसी को ओबीसी का नाम कैसे मिला, काका कालेकर रिपोर्ट क्या थी और मंडल आयोग क्या था, ये सब चीज़ें हमने जान ली। आशा है चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी।
इसके साथ साथ अगर चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं, आपको वहाँ पर उत्तर भी दिए जाएंगे, ठीक है। और मेरा प्रयास ये रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको समझाई जाएँ। अब हम बात में करते हैं भारतीय राजनीति में जेंडर यानी कि महिलाओं की। जब हम भारतीय राजनीति में महिलाओं की बात करते हैं तो शुरुआत से ही महिलाओं की राजनीति में भागीदारी ज़ीरो रही, लेकिन धीरे धीरे करके महिलाओं की भागीदारी बढ़ती गई। तो दलित कम्युनिटी की बात की जाए, ओबीसी कम्युनिटी की बात की जाए और अंत में महिलाओं की जब बात की जाए तो ये महिलाओं का जो मुद्दा है ये इंटरनेशनल लेवल मुद्दा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा नहीं है सिर्फ भारत की बात कर रहा हूँ मैं, हर देश में लगभग महिलाओं की स्थिति बिल्कुल वैसी ही है, खास तौर पर किस मामले में, राजनीतिक अधिकारों के बारे में। ऐसे में दलील ये दी जाती है कि पिता की संपत्ति में इन्हें अधिकार नहीं दिया गया, लिंग आधारित असमानता दी गई, नौकरियों के चयन में समानता के अवसर नहीं मिले, इन्हें स्वतंत्रता नहीं मिली, शादी के डिसीजन इन पर थोप दिए गए, जीवन जीने की स्वतंत्रता इनसे छीन ली गई। परिणाम ये रहा कि लीडरशिप में कमी है। लेकिन आज देखेंगे तो आज महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन आया है। 1991 के बाद जब सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया, पंचायती राज स्तर पर 33% सीटें महिलाओं के लिए कोटा रिजर्व कर दी गई, तब जाके महिलाओं की स्थिति धीरे धीरे ठीक होने लगी, ऐसा माना गया है। कह रहा है भारत में महिलाओं से संबंधित जब मुद्दे की बात करते हैं तो दो मुद्दे आते हैं, एक शिक्षा का मुद्दा आता है और एक उनका एम्पावरमेंट का मुद्दा आता है कि महिलाएं क्या सशक्त हैं। कई नेता, कई सामाजिक संगठन महिलाओं के मुद्दों को उठाने की बात करते हैं, महिलाओं की समस्या को हल करने की बात करते हैं। कई सोशल वर्कर भी है जो महिला विरोधी आंदोलन, जो सामाजिक बुराइयां हैं उनका विरोध करते हैं। सती प्रथा, बाल विवाह, विधवा विवाह पर रोक लगाने के लिए बड़े पैमाने पर आंदोलन हुए भी हैं। पितृसत्तात्मक समाज के खिलाफ सावित्रीबाई फुले, फातिमा शेख, पंडिता रमाबाई जैसे लोगों ने आवाज़ें उठाई भी हैं। वर्तमान में बात की जाए तो महिलाओं को पर्यावरण कार्यकर्ता, ओबीसी महिला, किसान के मुद्दों पर भी इकट्ठा किया गया है। इवन इतना ही नहीं, जो वर्तमान में साइबर क्राइम हो रहे हैं, बलात्कार जैसी जो समस्याएं हैं, इसके खिलाफ भी महिलाओं को लामबंद किया गया है। इन सब का परिणाम ये रहा कि महिलाओं से संबंधित बहुत सारे नियम कानून पास किए गए, संसद में उनके लिए सीटें आरक्षित कर दी गई। लेकिन ज़रूरत यह है कि महिलाओं को अवेयर किया जाए, महिलाओं को उस स्तर पर ले जाया जाए जिस स्तर के लिए वो बनी है। देखिए, वुमेन एम्पावरमेंट तो बहुत अच्छी चीज़ है। मैंने एक बार अपनी क्लास में लड़कियों से पूछा कि वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर बोलिए, तो एक लड़की ने कहा कि वुमेन एम्पावरमेंट पर बोलने के लिए कुछ भी नहीं है मेरे पास। उसका रीज़न ये है, वुमन कभी कमज़ोर रही नहीं। जिस देश में काली को पूजा जाता हो, दुर्गा की पूजा की जाती हो, उस देश में वुमन कमज़ोर कहाँ थी। दिक्कत ये रही कि वुमेंस खुद ही अपने अधिकारों के प्रति अवेयर नहीं हो पाई हैं, वुमेंस खुद ही नहीं पढ़ पाई हैं, जिसके परिणाम स्वरूप, हालांकि मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ, उन्हें पढ़ने का मौका नहीं मिला, ये बात बिल्कुल रियल है। लेकिन जिन्हें पढ़ने का मौका मिला है उनकी भी सफलता का जो सक्सेस रेट है वो बहुत कम है। तो जो सक्सेस रेट कम होने का कारण यह है कि जिन महिलाओं को मौका मिला भी है तो मौके को भुना नहीं पाई। तो ज़रूरत है तो ज़रूरत यह है कि आज़ादी से उड़ने की ज़रूरत है इस चीज़ की कि उस आज़ादी का मैक्सिमम प्रॉफिट लिया जाए, चीज़ों को अच्छे से समझा जाए। जो वंचनाओं का शिकार होता है, जब उसे कोई चीज़ मिले तो उसका उसे भरपूर प्रयोग करना चाहिए और उसे अपनी ना पूरी की पूरी भूमिका अदा कर देनी चाहिए। आज आप देख रहे हैं देश के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर सीता निर्मला रमन जी हैं, तो वुमेन एम्पावरमेंट हो रहा है।
आगे चलकर अगर महिलाओं की बात करें हमारी राजनीति में तो चिपको आंदोलन, शराबबंदी आंदोलन, मूल्य वृद्धि के खिलाफ आंदोलन में महिलाओं ने भाग लिया है। पितृसत्तात्मक समाज को चुनौती दी है। राधा कुमार के अनुसार स्वतंत्रता की इच्छा जेंडर आधारित भेदभाव के हिसाब से नहीं होनी चाहिए। आज फेमिनिस्ट आंदोलन चल रहे हैं। 2012 में दिल्ली में निर्भया कांड हुआ था, हम सभी को पता है। इस कांड में एक लड़की के साथ गैंगरेप हुआ था और इसके बाद ये मुद्दा उठा कि बलात्कारियों को क्या सजा नहीं मिलनी चाहिए। परिणामस्वरूप सरकार ने संशोधन किए और लड़की, नाबालिग लड़की का बलात्कार करने पर 10 वर्ष की सजा का प्रावधान किया और सामूहिक बलात्कार के समय में 20 वर्ष की कैद की गई। इवन इतना नहीं, शादी संबंधों में बलात्कार को भी एक अपराध की श्रेणी में रखा कि एक महिला से उसकी इच्छा के बगैर अगर संबंध बनाया जा रहा है तो ये बलात्कार ही माना जाएगा। इवन 1987 में एक घटना घटी राजस्थान में, एक लड़की को सती प्रथा के तहत जिंदा जला दिया गया। इसके बाद सरकार एक्टिव हुई और बड़े पैमाने पर जो एनजीओ सेक्टर है उन्होंने विरोध प्रदर्शन किया। राजस्थान हाई कोर्ट ने एक अधिनियम की बात करी और राजस्थान सरकार ने 1987 में इस अधिनियम की कर दी गई और सती सती प्रथा को खत्म कर दिया गया। 2005 में घरेलू हिंसा से संबंधित कानून बनाया गया। मानसिक रूप से भी आप प्रताड़ित कर रहे हो तो घरेलू हिंसा में आएगा। वर्तमान में लिव इन रिलेशनशिप को लेकर बड़े पैमाने पर सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा उठाया जा रहा है। ये माना जा रहा है कि लिव इन रिलेशनशिप को लीगल कर दिया जाना चाहिए। उसका कारण ये है कि कई बार ना हमारे यहाँ ऑनर किलिंग इस टाइप के लिए हो जाती है कि जो लड़कियाँ हैं वो लिव इन रिलेशनशिप में रह रही हैं तो उनको और उनके प्रेमी को मार दिया जाता है। तो लिव इन रिलेशनशिप को भी लीगल करने की बात की जा रही है। और एक और मुद्दा उठ रहा है आजकल, लेस्बियन का मुद्दा। ये सब चीज़ें आप यहाँ पर लिख सकते हो। इवन एक और समस्या यहाँ आपके चैप्टर में बताई गई है, कार्यस्थल पर जब महिला जॉब करने जाती है जहाँ पर, उस जगह पर महिलाओं का शोषण किया जाता है, उनके ऊपर यौन अत्याचार किया जाता है। तो इसके लिए 2013 में एक कानून पारित किया गया ताकि कार्यस्थल पर महिलाओं को सुरक्षित किया जाए। सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर अमेंडमेंट के द्वारा पंचायतों में एक तिहाई सीटें उनके लिए रिजर्व कर दी गई ताकि महिलाओं को एम्पावरमेंट दी जाए। इसके साथ साथ 1996 में जब H D H D Deve Gowda की सरकार आई तो उन्होंने संसद में महिलाओं के लिए आरक्षण विधेयक प्रस्तुत किया ताकि संसद में भी उनके लिए एक तिहाई सीटें रिजर्व कर दी जाएं। 2000 हालांकि ये कानून नहीं बन पाया, 2010 में इस विधेयक को राज्यसभा द्वारा तो पास कर दिया गया, लेकिन लोकसभा में ये बिल पास नहीं हो पाया। तो महिलाओं से संबंधित बहुत सारे मुद्दे रहे हैं जिनके ऊपर चर्चा करनी बाकी है। चैप्टर में बस इतना ही दिया है। चैप्टर से जो प्रश्न बनते हैं, ओबीसी कौन है, उनकी संरचना क्या है, मंडल आयोग का क्या महत्व है और महिलाओं से संबंधित मुद्दों की परिभाषा दीजिए। इन सभी प्रश्नों का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। आगे चैप्टर में एक सारांश दिया है कि चाहे दलित हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे महिलाएं हो, ये सब समाज के कमजोर वर्गों से रिलेटेड हैं। इन्हें राजनीतिक रूप से अवेयर करना होगा। दलित और ओबीसी जाति विशेष श्रेणियां हैं, जबकि महिलाएं सभी जाति, सभी धर्म और अन्य वर्ग के समूह हैं। तो ऐसे में दलित, ओबीसी और महिलाओं का जो मुद्दा है वो हर वर्ग का मुद्दा है। इनमें से कुछ मुद्दे सामान्य हैं, जैसे इन्हें समानता की डिमांड है, स्वतंत्रता की डिमांड है, सामाजिक भेदभाव के शिकार हैं, आत्मसम्मान की बात होनी चाहिए, सामाजिक न्याय की बात होनी चाहिए।
महिलाओं की बात की जाए तो कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न, बलात्कार, अधिकारों से संबंधित बहुत सारे मुद्दे हैं जिनको समय समय पर उठाया जाता है। जरूरत है तो इन समस्याओं को हल करने की। I hope so ये चैप्टर के पार्ट वन और part 2 से आप पूरा चैप्टर समझ गए हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आता है तो आप उसका उत्तर देने में सक्षम हैं। कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।